नमस्कार दोस्तों, मैं अंकिता स्वागत करती हूँ आप सबका। हम आज के एपिसोड में भी आपको जानकारी देंगे एक ऐसी समस्या के बारे में जो बहुत कॉमन है लोगों में। आज हम चर्चा करेंगे Heart Attack in Youth पर, और इस विषय पर हमें जानकारी देने के लिए हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मनोज सर। अपनी चर्चा शुरू करने से पहले सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये Heart Attack, जिसको हम दिल का दौरा भी कहते हैं, ये असल में होता क्या है?
किसी को Heart Attack होता है तो उनको जो लेफ्ट साइड के चेस्ट में उसमें काफ़ी दर्द होता है और वो दर्द कुछ मिनट का रहता है और फिर वो लेफ्ट हाथ में भी जाता है या चिन में जाता है, साथ में पसीना भी आता है। तो यदि किसी को भी छाती में बहुत दर्द होता है और लेफ्ट हैंड में होता है तो उसको, या जकड़ावन लगती है, दबाव लगता है, तो उसको Heart Attack के लक्षण माना जाते हैं।
सर, लोगों में ऐसा मानना है कि Heart Attack का सिर्फ कनेक्शन दिल से ही होता है और बॉडी के किसी पार्ट पे उसका कोई असर नहीं होता, ये कहाँ हद तक सही है?
ये जो आपने सवाल पूछा तो समझना बहुत ज़रूरी है कि Heart Attack का जो लक्षण है, जो चिन से लेके, मतलब दाढ़ी जो बोलते हैं वहाँ से लेके नाभि तक रहते हैं। मतलब ये सिर्फ लेफ्ट साइड के चेस्ट की तरह वहीं नहीं रहते हैं, लेफ्ट साइड के आर्म में भी जा सकते हैं। किसी को क्या बोलते हैं कि चोकिंग सेंसेशन बोलते हैं, गले में दबाव, घुटन जैसे होते हैं, वैसा भी हो सकता है। किसी को सिर्फ लेफ्ट साइड आर्म में पेन हो सकती है और किसी को घुटन ही हो सकती है। तो आपने सही सवाल पूछा कि सिर्फ लेफ्ट साइड में चेस्ट पेन अकेलापन वो Heart Attack नहीं है। Heart Attack का लक्षण दाढ़ी से लेकर नाभि तक हो सकते हैं।
तो दोस्तों, Heart Attack का लक्षण सिर्फ आपको दिल में नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ छाती पे नहीं मिलेंगे, परंतु इसका असर आपके लेफ्ट हैंड पे भी हो सकता है और चिन से लेके नाभि तक इसका असर देखने को मिल सकता है। सर, जब हम Heart Attack की बात करते हैं तो हमारी जहन में वो लोग आते हैं जो 50+ होते हैं, जो एज्ड लोग होते हैं, लेकिन सर अगर हम यूथ की बात करें तो ये कितना कॉमन है यूथ में?
अंकिता, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। मैं जब पीजीआई में 1998 से ज्वाइन किया था, जब मैं वहाँ उस साल आया था, तब हम किसी को 30 साल का या 25 साल का कोई लड़का लेके चेस्ट पेन लेके आए तो हम उसको हंसते थे कि तू तेरे को Heart Attack थोड़ी हो सकता है।
जी जी।
लेकिन अभी पिछले जो कुछ दशक में काफ़ी चेंजेस आए हैं, ये यंग में बहुत Heart Attack होने लगा है। और आज के ज़माने में जैसे हम एंजियोग्राफी करते हैं, पीजीआई में एंजियोग्राफी होती है और 40 से एंजियोग्राफी हर रोज़ होती है पीजीआई में। उसमें से ऑलमोस्ट 10% जो लोग होते हैं वो 40 साल से नीचे होते हैं। ये दुख की बात है, लेकिन ये सही है।
तो सर, ये यूथ में तो काफ़ी कॉमन हो रहा है, लेकिन सर अगर हम लड़कियों की बात करें, टीनेज गर्ल्स की बात करें, तो उनमें ये कितना कॉमन है?
गर्ल्स में भी होता है, but girls are protected against this disease because of they have menstrual cycle. कुछ हार्मोनल ऐसे प्रोटेक्शन भगवान ने दी है कि अनलेस वो बहुत ज़्यादा स्मोक करते हैं या फिर कुछ ड्रग्स है या उनको बहुत स्ट्रॉन्ग फैमिली हिस्ट्री है, they are generally protected against the boys.
तो सर, ये जो बीमारी है Heart Attack, इसके लक्षण क्या होते हैं?
उनको ज़्यादातर लोगों को जो होता है छाती में दर्द होता है लेफ्ट साइड में, कुछ लोगों को लेफ्ट आर्म में दर्द होता है, कुछ लोगों को चोकिंग सेंसेशन होता है, कुछ लोगों को छाती पे भारी लगता है, किसी ने कुछ जकड़ा हुआ हो या भार रखा हुआ ऐसा लगता है। और साथ में ज़्यादातर 10-15 मिनट रहता है और पसीना आता है साथ में। और वो जिसको अटैक हो गया उसकी स्थिति नहीं होती खड़े रहने की, वो बोलता कि मैं तो अभी लेटने वाला हूँ।
तो सर, सफोकेशन, सांस ना लेना, हाथ में दर्द या छाती में दर्द, ये सारे इसके लक्षण हैं।
ये सभी इसके लक्षण। जी,
जी जी। तो सर, कारण क्या है Heart Attack के पीछे?
हार्ट के बेसिकली तीन आर्टरीज होती हैं, हम कॉर्नरी आर्टरीज बोलते हैं उसको। एक राइट साइड में होते हैं, राइट कॉर्नरी आर्टरी होती है, लेफ्ट की मेन आर्टरी LAD, एक LAD होती है और L6। इन तीनों में से किसी या कोई बड़े ब्रांच में ब्लॉकेज होती है, रुकावट आती है, तो उसको ब्लॉकेज Heart Attack होता है। जैसे आपने शुरू में सवाल पूछा था कि यूथ में Heart Attack, तो आमतौर पर 60s में जो कॉमन Heart Attack होता है वो तो कोलेस्ट्रॉल या एथेरोस्क्लेरोटिक ब्लॉकेज की वजह से होते हैं। लेकिन जो यंग इंडिविजुअल को जब 21 साल का या 25 साल का Heart Attack होता है, वो थ्रोम्बोटिक, उसमें कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है, वो थ्रोम्बोटिक थ्रोम्बस क्लॉट की वजह से होता है।
सर, ये जो थ्रोम्बोटिक आपने भी बताया, ये असल में होता क्या है?
उसमें जो ब्लड में जो है क्लॉट है वो प्लेटलेट का क्लॉट बन जाता है और उसकी वजह से ब्लॉकेज आ जाती है। आमतौर पे हमने जो देखा है PGI में, वो जनरली यंग जो होते हैं या तो वो हैवी स्मोकर होते हैं, या फिर कुछ लोगों में ड्रग एडिक्शन होता है, या फिर बहुत स्ट्रांग फैमिली से उनमें होता है।
सर, आजकल यूथ का लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा बदल गया है। उन्होंने कई सारे नई ट्रेंड्स फॉलो करने स्टार्ट कर दिए हैं, बहुत चेंजेस आ गए हैं उनके लाइफ में। जैसे आपने बताया, जो ज़्यादा स्मोक करते हैं उनको भी Heart Attack के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो सर, ये जो हमारी नई लाइफस्टाइल है जिसमें हम बहुत ज़्यादा ऑयली फूड कंज्यूम करते हैं, बहुत जंक फूड खाते हैं, बहुत अल्कोहल वगैरह लेते हैं, तो क्या ये भी Heart Attack के पीछे रीज़न बन सकता है?
जी बिल्कुल सही बताया आपने। दो बीमारियां काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है इंडिया में, एक तो Heart Attack और डायबिटीज़। ये दोनों जो बीमारियां हैं ये लाइफ स्टाइल और Diet की वजह से ही है, they are responsible. जैसे कि हम नहीं चाहते हैं कि हम घर में बना खाएं, हम चाहते हैं कि चलो जाते हैं बाहर का खाना खा लेते हैं, तो जो बाहर का जो है ऑयली फ्राइड फूड है, फास्ट प्रिजर्वेटिव फूड है, उनके खाने से होता है। दूसरी जो है कि मोटापा बढ़ने लग गया है, तो मैं PU से 24 रहता हूँ, वहाँ जाऊँ तो मैं नहीं चाहूँगा कि मैं वॉक करके जाऊँ, मैं चाहूँगा मैं गाड़ी पर जाऊँ, एक्टिविटी कम हो गई है। और तीसरा जो है यूथ में डिज़ायर काफ़ी ज़्यादा हो गई है, मतलब पहले के मुकाबले यूथ बहुत जल्दी राइज करना चाहता है, थोड़ा Stress लेवल भी बढ़ गया है। तो ये this are the all some causes of वजह है कि Heart Attack जल्दी यूथ में होने लग गया है।
सर, ये जो कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है, इसमें सर्वाइव करने के लिए, आगे चलने के लिए बहुत ज़्यादा Stress लेने लग गए हैं हमारे यूथ, और Stress भी एक कारण बन गया है Heart Attack का।
बिल्कुल अंकित, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। और आपको पता है कि हमारे इंडिया में 2-3 ऑर्गेनाइजेशन है वो Stress रिलीफ के लिए बहुत बड़े काम पे ब्रह्म कुमारी से, they teach you meditation.
ji ji.
फिर रविशंकर जी हैं बेंगलोर के, वो फिर कोयम्बतूर में गुरुदेव जो हैं ईशा फाउंडेशन।
जी जी।
तो ये इनके बहुत मैसिव फॉलोअर हैं, वो है इसीलिए कि they all teach you meditation.
हाँ जी, हाँ जी।
जब इतने फॉलोअर हैं तो सबको है बीमार, Stress है।
जी जी जी।
तो एक तरीका है जिस तरह से हम ना सिर्फ Heart Attack से बल्कि कई बीमारियों से बच सकते हैं, वो है एक हेल्दी लिविंग, ओबेसिटी से दूर रहना, क्योंकि मोटापा भी कई सारी बीमारियों को जन्म देता है और ना चाहते हुए भी Heart Attack उनमें से एक बन गया है। तो हमें बीमारियों को दूर रखने के लिए मोटापे से दूर रहना चाहिए, अच्छा लाइफस्टाइल मेंटेन करना चाहिए और एक्टिविटीज़, जैसा सर आपने हमें बताया कि हमें एक्टिविटीज़ करनी चाहिए। आजकल काफ़ी सारे लोग हैं जो वॉक नहीं करते, वो यही प्रेफर करते हैं कि मुझे कोई कन्वेयंस मिल जाए, पास जाने के लिए भी वो वॉक करना प्रेफर नहीं करते हैं। तो एक तरह से हमें अपने लाइफस्टाइल में बदलाव लाना होगा अगर हम चाहते हैं कि हम एक हेल्दी जीवन व्यतीत कर सके। सर, जिस व्यक्ति या फिर यूथ को Heart Attack आ रहा हो उसे उस सिचुएशन में क्या करना चाहिए?
उसको कभी किसी को लगता है कि Heart Attack हो रहा है, चेस्ट छाती में काफ़ी दर्द हो रहा है, तो सबसे पहले तो तुरंत नज़दीकी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। ये ज़रूरी नहीं है कि वो पीजीआई जाए या फोर्टिस जाए, किसी एमडी फिजिशियन पर जितना जल्दी हो सके जाए और तुरंत ईसीजी करे। ईसीजी से ही पता चलेगा कि आपको Heart Attack हुआ है कि नहीं हुआ।
तो जैसे किसी को अगर लग रहा हो कि मुझे Heart Attack आ रहा हो, जैसे हमें सर ने कई सारे लक्षण बताए, जैसे सफोकेशन, पसीना आना, हाथ में दर्द होना, छाती में दर्द होना, अगर इनमें से कोई भी लक्षण आपको लग रहे हैं तो बिल्कुल भी देरी मत कीजिए, तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए और अपनी जांच करवाइए। सर, हम Heart Attack को कैसे अवॉइड कर सकते हैं?
Heart Attack को अवॉइड करने के लिए I think we have to change our lifestyle. That जैसे आपने बताया कि हर रोज़ वॉक करना चाहिए, फिर बैड कोलेस्ट्रॉल वाली चीज़ें जैसे कि है कि बहुत ज़्यादा ड्रिंक नहीं करना चाहिए, स्मोक नहीं करना चाहिए, हेल्दी फूड जो है हेल्दी फूड खाना चाहिए, जैसे कि बहुत ज़्यादा नॉन वेज नहीं खाना चाहिए, फ्रूट ज़्यादा खाना चाहिए। ऐसे ही हेल्दी लाइफ स्टाइल करने से Heart Attack अवॉइड किया जा सकता
सर, आपने अभी नॉनवेज का मेंशन किया। काफ़ी लोग कहते हैं कि जैसे चिकन या फिर फ़िश में काफ़ी प्रोटीन्स होते हैं, तो सर क्या हमें इन्हें सीमित मात्रा में ही लेना चाहिए ताकि हम Heart Attack को अवॉइड कर सकें?
है। जी अंकिता, आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि हम ब्लैंकेट बैन तो नहीं कहते हैं, बट फिश खा सकते हैं, फिश में कोई मना ही नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
जी जी
लेकिन चिकन जो है उसमें सीमित मात्रा में खाना चाहिए।
जी जी जी
उसमें जो चिकन में स्पेशली जो ऊपर जो फैट होता है, स्किन होती है, वो निकाल के खाए तो बेहतर रहता है। और जैसे आपने बताया उसे सीमित मात्रा में खाना चाहिए।
जी जी।
किसी को हार्ट की प्रॉब्लम हो गई तो हम ये रिकमेंड करते हैं कि आप जो बीफ है या मटन है वो अवॉइड करिए, ना खाए, because उसमें बैड कोलेस्ट्रॉल काफ़ी ज़्यादा होता है।
सर, आपसे कुछ नई बात जानने को मिली कि नॉनवेज से कितना, अगर हम ज़्यादा लें नॉनवेज तो वो हमारे शरीर के लिए ना सही बल्कि हमारे हार्ट के लिए भी कितना हानिकारक है। सर, हमें डॉक्टर को कब कंसल्ट करना चाहिए?
यदि किसी को शक है कि छाती में दर्द है या घुटन है या कुछ है तो एक बार हार्ट के टेस्ट कराने के लिए संपर्क कर लेना ज़रूरी है।
सर, अगर हम सिर्फ अपनी कंट्री की बात करें, इंडिया की, तो काफ़ी लोग अपनी हेल्थ को लेके बहुत ज़्यादा निगलेक्ट हो जाते हैं, ज़्यादा इसको सीरियसली नहीं लेते। अगर उन्हें थोड़ा सा भी दर्द हो रहा हो तो इसको बहुत ही आराम से लेते हैं, लाइटली लेते हैं और इस चक्कर में कई सारी बीमारियां उमड़ जाती हैं। तो सर, आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे?
है।
आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा अंकिता कि जैसे कुछ और बीमारी के बारे में सोचते हैं तो Heart Attack और जो पेट में एसिडिटी है, ये दोनों को डिफ्रेंशिएट करना कई बार बहुत मुश्किल होता है हमारे लिए एज ए डॉक्टर।
जी जी
तो ये कई बार काफ़ी सारे लोग एसिडिटी के लेके आते हैं और हम चेक करते हैं कि तो ECG normal निकलता है, हार्ट का इको नॉर्मल निकलता है। और कई बार एसिडिटी के विभाग में जाते हैं, वहाँ Heart Attack के देखते हैं, लेकिन वहाँ पहुँच जाते हैं, उसकी डॉक्टर साहब मुझे एसिडिटी है ज़रा ठीक करो, वो एसिडिटी की दवा खाते हैं लेकिन एसिडिटी ठीक ही नहीं होती है। फिर वो हार्ट के पास डॉक्टर के पास आते हैं, फिर करते हैं अरे आपको तो Heart Attack हो गया है।
जी जी जी।
तो कई बार जैसे आपने सही सवाल पूछा, तो मुझे लगता है कि कोई नुकसान नहीं है, किसी को छाती में दर्द हो, हाथ में दर्द हो, घुटन हो, ECG जरूर करा लेना चाहिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपको हार्ट की तकलीफ है कि नहीं।
बस सर, अवेयरनेस की कमी की वजह से लोगों को पता नहीं चलता कि उन्हें असल में क्या प्रॉब्लम चल रही है। सर, ये जो Heart Attack है, क्या ये एक से ज़्यादा बार एक व्यक्ति को आ सकता है?
जी, किसी को Heart Attack एक बार हो गया हो तो दूसरा भी आ सकता है, और पहली बार Heart Attack भी जानलेवा हो सकता है और दूसरी बार तो ज़्यादा ही जानलेवा हो सकता
तो ये जो बीमारी है ये बहुत ही ज़्यादा जानलेवा है। अगर सही समय पे इसका इलाज ना करवाया तो बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकती है या फिर लॉस भी हो सकता है लाइफ का।
है। जी बिल्कुल ठीक है बताया कि ये कहते हैं कि जो 40 साल से ऊपर यदि किसी को Heart Attack होता है तो कुछ लोग जो है 1 घंटे के अंदर ही डेथ हो जाती है। It is something very serious.
ji ji ji.
तो किसी को भी तकलीफ हो तो तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
मतलब बिल्कुल भी डिले नहीं करना चाहिए।
नहीं
अगर आपको इनमें से कोई भी Symptom दिखता है तो तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाइए और जांच करवाइए। सर, क्या क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जिन्होंने Heart Attack का रिस्क बहुत हद तक बढ़ा दिया है?
जी, बहुत अच्छा सवाल किया आपने कि जो कुछ कॉमन रिस्क फैक्टर्स हैं, जैसे कि किसी को डायबिटीज़ हो, डायबिटीज़ को तो Heart Attack का रिस्क दुगना हो जाता है। दूसरा ब्लड प्रेशर हो गया, अभी हमने डिस्कस किया हाइपरटेंशन, उसमें भी Heart Attack का रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है।
जी जी।
मोटापा हो गया, फिर किसी को फैमिली हिस्ट्री है Heart Attack की, किसी को पापा को हुआ है या किसी को दादा को हुआ है तो बढ़ जाता है।
तो सर, क्या ये जो बीमारी है Heart Attack, ये हेरिडिटरी है?
नहीं, ये सब में नहीं होती heredity. Heredity plays a very small part of it.
जी जी जी।
ज़्यादातर तो लाइफ स्टाइल और बैड डाइटरी हैबिट की वजह से होती है।
हमारी लाइफस्टाइल, हमारी बैड हैबिट्स, हमारी बुरी संगत, ये एक तरह से Heart Attack को बढ़ावा देता है।
And in some families hereditary.
जी जी जी। मतलब कुछ मात्रा में हेरिडिटरी का भी थोड़ा सा रोल तो है इसमें प्ले करने के लिए।
जी जी।
तो कई सारे फैक्टर्स हैं जो Heart Attack का रिस्क बढ़ा देते हैं, जैसा कि हमें अभी सर ने बताया, जिनमें से एक हेरिडिटरी भी हो सकता है, हमारा लाइफस्टाइल हो सकता है, हमारा जी जी
डायबिटीज़ हो गया, डायबिटीज़ हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, ओबेसिटी हो गया।
जी जी, ओबेसिटी भी है।
जी।
जी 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 जी। और काफ़ी सारे लोग हैं सर जिनको डायबिटीज़ होता है, उसके बावजूद भी वो मीठा खाना नहीं छोड़ते हैं, और सर एक तरह से वो Heart Attack की राह पे चल रहे हैं मीठा ना छोड़कर।
और मीठा यदि उनको जो हीमोग्लोबिन उसका शुगर कंट्रोल में रहे और वो वॉक करें, बहुत ज़्यादा मीठा तो नहीं खाना चाहिए उनको। तो उनके लिए हम जनरली डायबिटिक्स में हीमोग्लोबिन A1C करते हैं।
जी जी
तो उनका hemoglobin A1C gives you rough idea about blood sugar in few months.
जी जी
तो यदि हीमोग्लोबिन A1C 5.6 6 के आसपास है तो हम समझते हैं कि शुगर अच्छा कंट्रोल है।
जी जी जी।
तो शुगर कंट्रोल करना चाहिए, ओबेसिटी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, हमें सेहतमंद रहना चाहिए, हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना चाहिए, वॉक करनी चाहिए और जैसा कि सर ने हमें पहले बताया था कि मेडिटेशन, योगा भी करना चाहिए, उससे आप Heart Attack ही ना है बाकी कई सारी बीमारियों से भी बच सकते हैं।
जी, जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ सकते हैं।
जी जी, ब्लड प्रेशर से भी आप बच सकते हैं, हाई कोलेस्ट्रॉल से भी बच सकते हैं, इन सब से आप बच सकते हैं। सर, Heart Attack को कैसे डायग्नोस कर सकते हैं?
Heart Attack जो जब एक्यूट Heart Attack होता है तब ईसीजी में डायग्नोसिस हो जाता है, लेकिन बिल्कुल ईसीजी नॉर्मल होने के बावजूद किसी को आर्टरी में ब्लॉकेज हो सकती है। तो ईसीजी नॉर्मल होना तो एक्यूट Heart Attack को रूल आउट करता है, लेकिन क्रॉनिक हार्ट मतलब आर्टरी में ब्लॉकेज है वो रूल आउट नहीं करता है। तो फिर नेक्स्ट हम एको कर लेते हैं, फिर हम टीएमटी कर लेते हैं, और आजकल नया जो टेस्ट सीटी एंजियो होता है उसे पता चल जाता है कि किसी को Heart Attack हुआ नहीं हुआ। फिर भी संदेह रहता है कि इनकनक्लूसिव रहती है तो हम एंजियोग्राफी कर देते हैं।
तो सर, Heart Attack भी दो प्रकार के होते हैं।
मतलब Heart Attack एक्यूट मतलब कि जब तभी Heart Attack पड़ गया उसको, तो काफ़ी सारे लोगों को नाड़ी में ब्लॉकेज होने के बावजूद हार्ट क्या बोलते हैं कि उनको ईसीजी नॉर्मल होता है, तो फिर ऐसे हम क्रॉनिक स्टेबल एंजाइना बोलते हैं।
जी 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 जी
जो किसी को तुरंत Heart Attack पड़ गया उसको तो एक्यूट मायोकार्डियल इंफार्क्शन बनता है, लेकिन ईसीजी नॉर्मल हुआ, उनका Heart Attack नहीं पड़ा, लेकिन आर्टरी में ब्लॉकेज है, उनको क्रॉनिक स्टेबल एंजाइना बोलते हैं।
जी जी जी। तो सर, हम Heart Attack का ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं?
एक तो आपने शुरू में बताया कि पहले प्रिवेंट करो, आप हेल्दी रहिए, योगा करिए, Exercise करिए, हेल्दी खाना खाइए, लाइफस्टाइल मेंटेन करके रहिए, स्मोक ना करिए, बहुत ज़्यादा ड्रिंक ना करिए, ये तो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन हो गया।
जी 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 जी। हाँ जी सर।
जो किसी को हो गया तो दवा खानी पड़ती है, क्लॉट डिजॉल्विंग के लिए इकोस्प्रिन दवा होती है, क्लोपिडोग्रेल होती है, कोलेस्ट्रॉल ना बढ़े उसके लिए दवा होती है, इरेगुलर खाना चाहिए। फिर ब्लॉकेज ज़्यादा है तो डॉक्टर एंजियोग्राफी करते हैं, उसमें ब्लॉकेज साफ करने के लिए स्टेंट डालते हैं। यदि वो कुछ ब्लॉकेज इतनी ज़्यादा होती है कि स्टेंट से भी नहीं होता है तो फिर उनको बाईपास सर्जरी की जाती है।
जी जी। तो सर, ये जो Heart Attack है ये किस हद तक क्योरेबल है?
नहीं, उसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। अटैक होने के बावजूद यदि जो इंडिविजुअल है वो अपनी सेहत का ख्याल रखे, जैसे खाना पीने का ध्यान रखे, रेगुलर दवा खाए, वॉक करे, तो बहुत अच्छा रिजल्ट है।
तो सर, हर चीज़ का एक ही सॉल्यूशन है कि हमें हेल्दी लाइफ ही अडॉप्ट करनी चाहिए।
जी
तो अगर सर कई हद तक अगर काफ़ी आगे ये बीमारी बढ़ जाए Heart Attack, तो आप बाईपास सर्जरी पे जाते हैं, नहीं तो सर ये बाईपास सर्जरी प्रिवेंट की जा सकती है?
जी। यदि पहले ही एक बार किसी को एंजियोग्राफी में डायग्नोसिस हो गया और उसको जैसे कि क्रिटिकल लेफ्ट मेन हम बोलते हैं और ऐसे बीमारी हो गया, फिर तो सर्जरी करना ज़रूरी है।
जी जी।
यदि उसे पहले ही के ब्लॉकेज बहुत कम है, 50% है, 60% है, तो people can try lifestyle modification and drugs and avoid the surgery.
तो सर, अगर एक व्यक्ति सिर्फ मेडिसिन्स ले तो वो Heart Attack से बच सकता है या इसे क्योर कर सकता है?
मेरे ख्याल से एक बार किसी को Heart Attack आर्टरी में ब्लॉकेज आ गई, वो ज़िंदगी भर वैसे बीमारी रहता है, मतलब कि वो दवा खाना ही पड़ता है। ब्लॉकेज यदि कम मात्रा में हो, जैसे कि मैंने एंजियोग्राफी करी किसी की, उसमें आर्टरी में ब्लॉकेज 30% 40% आया, तो वो बहुत religiously he maintains good healthy walking, yoga, diet, probably he can come out of the heart disease. Yes, then he can reverse कि मतलब हाँ ब्लॉकेज साफ कर सकते।
तो सर अगर व्यक्ति जिसको Heart Attack आया हो और उसके बाद वो क्योर हो गया हो, तो सर क्या वो एक हेल्दी लाइफस्टाइल जी सकता है?
जी बिल्कुल जी सर।
तो सर आप क्या क्या चीज़ें उसे रेकमेंड करोगे ताकि वो अपनी हेल्दी लाइफस्टाइल को कंटिन्यू कर सके?
एक तो उसे हर रोज डेली वॉक करना चाहिए। वॉक मतलब वॉकिंग हो या स्विमिंग हो, some sort of exercise, badminton खेलो, जो भी ज़रूरी है।
जी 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 जी
कुछ लोग योगा करते हैं, योगा भी कर सकते हैं। कुछ Stress मैनेजमेंट का कोर्स चाहे तो ही stressful individual, then he can do stress management course. Then healthy diet should be there, जैसे कि बहुत ज़्यादा नॉन वेज नहीं खाना चाहिए, बहुत ज़्यादा ड्रिंक नहीं करना चाहिए, बहुत ज़्यादा स्मोकिंग नहीं करना चाहिए, ये करना चाहिए। तो इस चीज़ों से he can remain healthy, fit and fine.
जी जी जी। तो अगर आप में से किसी को Heart Attack आ गया हो या फिर आप में से किसी के ऐसे दोस्त को या रिश्तेदार को Heart Attack आ गया हो और उनका इलाज हो गया हो, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि वो एक हेल्दी लाइफस्टाइल जी सकता है। उसके लिए उनको कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे कि उन्हें अपना हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करना पड़ेगा और वो खुद ही कर सकते हैं। जैसे अच्छा खाना खाए, वॉक करे, मेडिटेशन करे, Stress से दूर रहे, जंक फूड अवॉइड करे, साथ साथ कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहे, इससे उनका Stress भी दूर रहेगा। और साथ ही साथ इस बात का ध्यान रखिए कि वह Stress बिल्कुल भी ना ले, क्योंकि Stress ना सिर्फ Heart Attack को बढ़ावा देता है, साथ ही साथ कई सारी बीमारियों को भी जन्म देता है। डॉक्टर, अंत में आप हमारे लिसनर्स को कोई मैसेज देना चाहेंगे?
जो यंग में Heart Attack हो रहा है वो जनरली आइदर लाइफस्टाइल की वजह से या स्मोकिंग की वजह से या हेरिडिटी की वजह से होता है।
जी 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 जी
तो हेरिडिटी तो हम प्रिवेंट कर नहीं सकते, लेकिन काफ़ी सारे जो Heart Attack यंग में हैं वो हम प्रिवेंट कर सकते हैं। जैसे स्मोकर है, स्मोकिंग बंद कर दे, या मोटापा ना हो जाए, या हेल्दी लाइफ रहे, योगा करें, तो ज़रूर हम Heart Attack प्रिवेंट कर सकते हैं।
जी जी। डॉक्टर ने हमें बहुत ही अच्छी बात बताई कि ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो हमारे हाथ में नहीं है, परंतु ऐसी कई सारी चीज़ें भी हैं जो हमारे हाथ में हैं और अगर हम उनका ध्यान रखेंगे तो हम Heart Attack ही नहीं बल्कि कई सारी बीमारियों से भी दूर रह पाएंगे। जैसे हमें स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, ड्रग्स, इन सारी चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए और हेल्दी लाइफस्टाइल ही मेंटेन करना चाहिए। हमें वही खाना खाना चाहिए जो हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा है और हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। जंक फूड, ऑयली फूड जितना हो सके हमें उतना अवॉइड करना चाहिए। साइकिलिंग, वॉकिंग या स्विमिंग, इनमें से कोई भी ऐसी फिजिकल एक्टिविटी हमें करनी चाहिए। इससे ना हम इन बीमारियों से दूर रहेंगे परंतु साथ साथ सेहतमंद भी रहेंगे। Thank you doctor, अपना कीमती समय देने के लिए और हमारे श्रोताओं को Heart Attack in Youth से संबंधित हर जानकारी देने के लिए।
Thank you Ankita.
मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे लिसनर्स को Heart Attack के बारे में अब सब कुछ पता चल गया होगा।